छब्बीसवीं अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता का आगाज दस मार्च को प्रतियोगिता का आगाज हुआ और केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव का आने का कार्यक्रम अभी रद्द हो गया है। अब भूपेंद्र यादव की जगह कंवरपाल गुर्जर कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ करेंगे। ताऊ देवीलाल स्टेडियम में चौदह मार्च तक ये यहाँ पर प्रतियोगिता चलेगी और प्रतियोगिता में दो हजार चार सौ अट्ठावन खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। करीब पाँच सौ महिला खिलाड़ी भी इसमें हिस्सा लेंगी। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ आज करना था, लेकिन उनके आने का कार्यक्रम अभी रद्द हो गया है। और ऐसे में आपको बता दें कि दरअसल अब उनकी जगह यहाँ पर कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ कंवरपाल गुर्जर की ओर से किया जाएगा। तो ताऊ देवीलाल स्टेडियम में ये खेलों का आयोजन किया गया है और यहाँ पर दरअसल चौदह मार्च तक ये प्रतियोगिता चलेंगी। दस मार्च को प्रतियोगिता का आगाज हो गया था, जिसके बाद आज इसका विधिवत शुभारंभ केंद्रीय मंत्री की ओर से किया जाना था, लेकिन उनके आने का कार्यक्रम अब रद्द हो गया है, जिसके बाद अब कंवरपाल गुर्जर की ओर से इस कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ किया जाएगा। आपको बता दें कि इस प्रतियोगिता में दो हजार चार सौ अट्ठावन इसमें खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं, जिसमें पाँच सौ महिला खिलाड़ी भी शामिल। भूपेंद्र यादव के आने का कार्यक्रम अभी फिलहाल रद्द हो गया है। अब भूपेंद्र यादव की जगह कंवरपाल गुर्जर कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ करेंगे। ताऊ देवीलाल स्टेडियम में चौदह मार्च तक दरअसल यहां पर यह प्रतियोगिता चलेंगी और ऐसे में ये पूरी जानकारी आपको इस समय हम दे रहे हैं। पंचकूला में छब्बीसवीं अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता का आगाज हुआ। वन मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ कर दिया है। ये तस्वीरें इस समय आपको दिखा रहे हैं पंचकूला से सीधी तस्वीर।
डी एफ ई की टीम,
चौदह मार्च तक आयोजित होने वाली इस प्रतियोगिता में बयालीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के वन संस्थानों के लगभग दो हजार चार सौ अट्ठावन इसमें प्रतिभागी हिस्सा ले रहे हैं, इसमें खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं।
उसके बाद हमारी एफ एस आई की टीम आपके सामने से गुजरते हुए बहुत अच्छे कदम ताल के साथ आप देख सकते हो इनके
Haryana की मेजबानी में आज ताऊ देवीलाल स्टेडियम में छब्बीसवीं अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता का आगाज हुआ है और यहाँ पर दरअसल वन मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने इसका विधिवत शुभारंभ किया है।
आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस से भरे हुए चेहरे, कितना सुंदर दृश्य है ये।
तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं इस समय सीधे पंचकूला से।
गुजरात की टीम बहुत ही अच्छे कलर कॉम्बिनेशन के साथ सलामी देते हुए,
आपको बता दें कि केंद्रीय पर्यावरण एवं वन एवं और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव के आने का कार्यक्रम था, लेकिन उनके उनका कार्यक्रम रद्द हुआ, जिसके बाद अब वन मंत्री कंवरपाल गुर्जर की ओर से इस कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ किया गया है।
बहुत ही बड़ी बात है कि आज हम अपना छब्बीसवां स्पोर्ट्स।
खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ अनिल मोर हमारे संवाददाता हमारे साथ इस समय जुड़ गए हैं। अनिल, कार्यक्रम का शुभारंभ हो गया है, आगाज हो गया है, हालांकि इसमें थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है। भूपेंद्र यादव की जगह अब कंवरपाल गुर्जर की ओर से कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। क्या कुछ वजह रही उनके आने के कार्यक्रम के रद्द होने के पीछे और अभी क्या कुछ रहेगा आज के दिन?
में मार्च पास करते हुए अपनी सलामी के लिए।
देखिए, छब्बीसवीं all India forest sports meet है जिसका जो विधिवत तौर पर शुभारंभ है वो हो चुका है।
आजकल नॉर्थ इंडिया में भी बहुत अच्छी कंडीशन है और आज उन्हीं कंडीशन के बीच में हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं कार्यक्रम।
केंद्रीय वन पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव को शुभारंभ करना करना था, लेकिन वो व्यस्तताओं के चलते इस कार्यक्रम में नहीं आ पाए। उनकी जगह पर जो Haryana जो विधिवत शुरुआत है इन खेलों की की गई है।
बहुत ही अच्छे कदम ताल के साथ, बहुत आत्मविश्वास के साथ खड़े हुए ये हमारे यंग स्पोर्ट्समैन मार्च पास्ट को आगे बढ़ाते हुए
बात स्पोर्ट्स मीट चल रही है, ये जो स्पोर्ट्स मीट है तो दस मार्च से लेकर चौदह मार्च तक चलेगी। शुरुआत तो खेलों की कल हो चुकी है यूं तो, लेकिन जो विधिवत जो उद्घाटन होना था उसका आज किया गया।
आप सभी को कर रहे हैं जिसमें हम तिहाई भूमि देख रहे हैं।
इस अगर आप पूरी पूरी जो स्पोर्ट्स मीट की अगर बात करें, इसमें जो सभी राज्यों के सभी केंद्र शासित प्रदेशों की जो टीमें है,
बहुत ही अच्छे कलर कॉम्बिनेशन के साथ, बहुत अच्छे तालमेल के साथ एक बार जोरदार तालियों से इनका स्वागत होगा।
जी
जो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट है और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जितने भी खिलाड़ी है वो सारी की सारी टीमें इसमें हिस्सा ले रही है।
इन यंग स्पोर्ट्समैन को देखते ही ऊर्जा का हर इंसान का होता है।
बात करें तो देश भर से चौबीस सौ से ज्यादा जो खिलाड़ी है इन गेम्स में हिस्सा ले रहे हैं।
जी
कुल अगर बात करें कुल चौंतीस गेम होने हैं, चौंतीस अलग अलग खेलों की कैटेगरी है जिनमें कुल दो सौ पचासी मुकाबले होंगे। जो विधिवत शुरुआत है वो इन गेम्स की हो चुकी है। जो Haryana के वन पर्यावरण मंत्री है उनकी तरफ से शुरुआत की गई और अब जो लाइव तस्वीर दिखा रहे हैं जो प्रदेश की टीमें है वो फिलहाल यहाँ पर मार्च पास्ट कर रही है।
जी
जो मंत्री है इन सभी टीमों को जो सलामी है वो सलामी दे रहे हैं।
I C F R E की टीम आपके सामने से गुजरते हुए अपनी सलामी पेश कर रही है।
सभी टीमों की तरफ से जो मार्च पास्ट है वो फिलहाल यहाँ पर मार्च पास्ट किया जा रहा है।
जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अनिल मोर तमाम जानकारी के लिए।
बहुत ही अच्छे कोऑर्डिनेशन।
तो जिस तरह से आप यहाँ तस्वीरों में देख पा रहे हैं,
बहुत ही अच्छे कोऑर्डिनेशन तालमेल के साथ आप देख सकते हो।
जो अलग अलग टीमें इस कार्यक्रम में, इस प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए पहुंची हैं, वो सभी यहाँ से मार्च पास्ट करती हुई I C F R E की टीम है।
It is followed by
इससे पहले आपने हिमाचल प्रदेश की टीम देखी और अलग अलग राज्यों की टीमें, अलग अलग टीमें जो यहाँ पर शामिल होने के लिए पहुंची हैं, वो लगातार यहाँ मार्च पास्ट करती हुई आपको तस्वीरों में नजर आ रही हैं।
I G N F A अपने फ्लैग के साथ, अपने आत्मविश्वास के साथ अपनी सलामी हमारे चीफ गेस्ट को देते हुए
आपको ये भी बता दें कि दरअसल इस प्रतियोगिता में सबसे बड़ा दल कर्नाटक से आया है, जिसमें दो सौ दो इसमें प्रतिभागी हैं और अधिकतर मुकाबले ताऊ देवीलाल स्टेडियम सेक्टर तीन पंचकुला में ही आयोजित किए जाएंगे, जबकि कुछ मुकाबले chandigarh और अंबाला में भी खेले जाएंगे। अगर बात करें अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता की, तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में हैदराबाद में हुई थी और ऐसे में आज यहाँ पर अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता का इस बार आयोजन Haryana की मेजबानी में हो रहा है। और ये तस्वीरें इस समय सीधी तस्वीरें आपको पंचकूला से दिखा रही हैं, ताऊ देवीलाल स्टेडियम की ये तस्वीरें सीधे जहां पर दरअसल आप तस्वीरों के माध्यम से देख पा रहे हैं, यहाँ पर खेलकूद प्रतियोगिता का विधिवत शुभारंभ कर दिया गया है।
आई I F M अपनी सलामी पेश करते हुए अपने भोपाल के झंडे के साथ। बहुत ही अच्छी कोऑर्डिनेशन, बहुत ही यंग स्पोर्ट्समैन अपनी सलामी पेश कर रहे हैं मार्च पास्ट के दौरान।
कंवरपाल गुर्जर की ओर से कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। हालांकि प्रतियोगिता की शुरुआत कल से ही हो गई थी, बीते दिन से हो गई थी, लेकिन कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ अब आज से हो रहा है।
जम्मू कश्मीर की टीम अपनी सलामी पेश करते हुए
छत्तीसगढ़ की टीम आप देख रहे हैं, तो लगभग सभी राज्यों की टीम आज यहाँ पर पहुंची है इस प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए।
अपनी हुंकार के साथ, अपनी कमांड के साथ हमारे माननीय चीफ चीफ गेस्ट श्री कंवरपाल जी को सलामी पेश करते हुए।
दो हज़ार चार सौ से ज्यादा खिलाड़ी हैं जो इसमें हिस्सा ले रहे हैं। पाँच सौ महिला खिलाड़ी भी हैं जो इस बार इस प्रतियोगिता में शामिल हो रही हैं।
बहुत ही अच्छा दृश्य है हमारा मार्च पास्ट का, बहुत ही मेहनत के साथ, प्रेपरेशन के साथ, कोऑर्डिनेशन के साथ तैयार किया हुआ हमारा मार्च पास्ट। झारखंड की टीम अपनी सलामी के साथ, अपने फ्लैग के साथ अपनी सलामी देते हुए, बहुत ही अच्छा दृश्य है। कर्नाटका कर्नाटका की टीम अपने स्पोर्ट्समैन के साथ, अपने कंटीजेंट के साथ सलामी देते हुए, बहुत ही अच्छी कोऑर्डिनेशन। उसके साथ ही केरला की टीम हुंकार भरते हुए अपनी सलामी पेश करते हुए आप देख सकते हो। हर एज ग्रुप के स्पोर्ट्समैन आपको हमारी टीम में नजर आएंगे। तकरीबन पच्चीस सौ player, which is itself a record, पच्चीस सौ प्लेयर्स के आसपास इस मीट में शिरकत कर रहे हैं। मध्य प्रदेश की टीम अपनी सलामी पेश करते हुए, और मध्य प्रदेश का आप देख सकते हो बहुत बड़ा कंटिंजेंट है, सबसे बड़ा I think, और इसमें हर एज ग्रुप के स्पोर्ट्समैन अपनी सलामी पेश करते हुए अपने फ्लैग के साथ हमारे माननीय चीफ गेस्ट श्री कंवरपाल जी को, रतनलाल कटारिया जी को अपनी सलामी पेश करते हुए, उसके साथ ही हमारी महाराष्ट्र की टीम सलामी पेश करते हुए, बहुत ही यंग स्पोर्ट्समैन इस टीम में भरे हुए हैं। बहुत ही अच्छा दृश्य है। मणिपुर की हमारी टीम अपनी सलामी पेश करते हुए।